सो हेलो गाइज और वेलकम टू डॉक्टर विकास फामेसे चैनल इस वीडियो के माधियों हम से हम डोजिज फॉर्म के बेसिक परिचा है और क्या हमें महत्पूर्ण रिक्वार्मेंट है उसके बारे में जानेंगे यह शुरू करते हैं सबसे पहले एक बेसिक चीज जाने की वेंजन से मैं डोजिज फॉर्म को कि शब्द को कंपैर करते हूं बताना चाहता हूं जैसे माल लीजिए बैंगन की सबजी आप बनाना चाहते हैं राइट बैंगन की सबजी के लिए सिंपल आप मार्केट से बैंगन जो खरीते हैं उसको डिरेक्ली आप कच्छा तो खा न के लिए आपको कुछ सामकरी की इस्तमाल ज़रूर पड़ेगी जैसे मसाली तेल तमाटर प्याज इत्यादी जब यह सारी चीज़ें आपकी मिल जाएंगी तब जो बैंगन की सबजी में तयार होगी डैट इसको डिश बोलते हैं डैट इस एक्चुली कॉल्ड एस अ प्रोड इसके अलावा भी बहुत तरह की सामकरी लगती है में जो ड्रक का पाउडर होता है उसके साथ तब जाकर के वह एक उसे ग्रहन करने योग यो रूप लेती है अब ग्रहन करने का मतलब यह है कि जो भी प्रोड़क्ट आप दवा की दुकान से लेते हैं अब उसमें जो में जना पाउडर ड्रक का है वो हो गया आपका में शड़ा तो इह कंपलीट हो जाता है जो रूप को ले लता है उसे हम डोज़ता है इसे आप भी मेंशा ध्यां णराहेगा ज से एक स्टेंड़र्ड डेफिंशन बनती है that is the manner in which जिस रूप में मार्केट में किसी दवा को प्रस्तुत किया जाता है जिसका प्रस्तुती करना किया जाता है उसे dosage form कहते हैं देखते हैं कि किसी particular dosage form को convert करते वक्त किन बातों को विशेज ध्यान में रखा जाए अब हम देखते हैं कि किसी भी dosage मतलब drug को dosage form में convert करते वक्त किन बातों को का ध्यान में रखना ज़रूरी है और उससे ही उसकी need पूरी होगी dose accuracy मतलब माली जी solid dosage form बना हरा कि liquid dosage form में यह applicable नहीं होता है unit dosage form जैसे tablet है capsule है उसमें accurate dosing होनी चाहिए protection उसे होना चाहिए protection from gastric juice यानि कि जब हम खाते ही उसे ग्रहन करते है तो हमारे stomach में जितने भी juices है acid है उससे protection होना चाहिए जो दवा का एक कड़वा स्वाद होता है जो drug molecule के powder का जो स्वाद होता है उसके masking होने चाहिए उसके लिए coating feature होना चाहिए मतलब वो coating substances के साथ भी विस्तार पूरवक्त देखें तो सबसे पहला यह कि side effects यानि किसी प्रकार का discomfort कम से कम हो और त्वरित उप्चार मिले patient को जल्द से जल्द यह dosage form को बनाने वाले जो formulation scientist है जो लोग मनाते हैं उनका सबसे प्रतम उत्देश रहता है इसके बाद दन जो कुछ वांच नहीं जानी कि जो basic requirements है वो यह कि handle convenient to handle use and store मतलब अच्छे से उसके packaging हो जानी चाहिए इसी तरह से शायद आपने देखा होगा आपका भी imagine करिए कि tablet का shape एक जस्ट मैं example बता रहा हूँ कि tablet का shape round ही क्यों होता है square क्यों नहीं होता कई shape आते हैं लेकिन measurely round होता है syrup की bottle से एक standard उसमें आती है plastic को ज़्यादा prefer किया जाता है तो मतलब यह जो section है यह convenient to handle use and storage के हिसाब से ध्यान में रखा गया किया जाता है इसके बाद वो stable होना चाहिए stable से यहाँ पर मतलब है उनकी stability यानि की shelf life आप देखते हैं जैसे आप एक दुकान से tablet का पत्ता खरीते हैं तो आप देखते हैं कि उसके expiry जो है दो साल तीन साल होती है तो लंबी उसकी shelf life होना चाहिए क्योंकि दवा जब company में बनती है उसके बाद कई चरुनों को cross करने के बाद वो patient तक पहुंचती है मतलब factory से निकलेगी wholesaler के पास जाएगी wholesaler से retailer के पास जाएगी retailers के पास जाने के बाद उसको patient के पास जाएगी अब patient उसे इतने period time में वो stable रहे एक्सपायर नहीं हो क्योंकि एक रसायनिक पदार्थ है shelf life अच्छी खासी होना चाहिए ये भी dosage form के अंतरकत इसलिए आता है दोस्तों क्योंकि drug की अपनी खुद की shelf life तो definitely होती है लेकिन जब excipient यानि जो अतरिक्त सामगरी से मिलने के बाद जो दवा dosage form तैयार होता है वो भी stable होना चाहिए इसके बाद without with stand mechanical shock अब कहने का मतलब यह है कि जैसे माल लीजिए company में tablet बनी अब tablet बनने के बाद वो सीधे travel करेगी कहां wholesaler के पास फिर wholesaler से जाएगी retailer के पास इस दोरान वो कई तरह के transportation होती है फिर कई tablets पत्तों में डब्यों में भी आती है patient उसको हिलाटे मतलब tempering होती है शौक होते तो कहीं ऐसा ना हो कि patient पतला का दवा का पत्ता खोले और उसमें से powder बाहर आ जाए मतलब tablet की जो integrity है जो ठोसता है वो बनी रहनी चाहिए साथी साथ tablet इतनी नाजुक भी होना चाहिए कि जैसे हम खा लें तो हमारे पेट में तुरंत घुल भी जाना चाहिए तूट भी जाना चाहिए मतलब ये दोनों उसको जो गुण है परदान करने पड़ते हैं formulation scientist को तो binder डालते हैं ताकि transportation के time पे वो इस्थिर रहे कि उसके बाद disintegrant डालते हैं पेट में भी जल्दी खुल जाए ये सारी चीज़ें को बेसिक requirement होती है इसके बाद flexibility in different drug strength मतलब की कोई भी medication है चाहे वो liquid form में हो solid form में हो किसी भी form में हो उसके power की strength बनाई जा सके इस तरह की flexibility होना चाहिए अब इस चीज़ को क्यों बोला जा रहा है जैसे माल लीजिए आप एक कोई दवा देखते है market में अब उसमें 20 mg की भी आती है फिर 500 mg की भी आती है 600 mg की भी आती है अब जितना ज़्यादा power लगेगी उतना ज़्यादा powder उसका इस्तमाल होगा उतने ज़्यादा एकसी बेंट लगेंगे तो कुल मिला का कि टेवलेट का वजन साइज आकार इतना बड़ा नहीं हो जाने चाहिए कि इसको पेशन्ट गरहनी न कर सके तो इन चारी सारी चीज़ों में भी इस तरह से compatibility को बिठाना ये भी को के अंतरगत एक बहुत ही important requirement होती है जो इसके बाद जो भी expected therapeutic effect है माली जो डाइबेटीस के लिए है blood pressure के लिए सरदर्द के लिए माईगरेन के लिए जिस चीज़ के लिए भी है वो optimum way में थेरापेटिक को effect को दे है इसके बाद next section आता है कि जो mechanism है उसका ड्रग रिलीज ऑनसाइट intensity of action याने की टी विरता समया अबधी ये सारी एकदम best तरीके से होनी चाहिए किसी भी प्रकार का एक्सीपियंट का असर ड्रग के ऊपर नहीं पढ़ना चाहिए इसके बाद जो थोड़ा बहुत basic section है वो है economicity और elegancy क्याने कि patient मतलब जो presentation आप देखते हैं अंदर जो content है जो दवा है वो तो ठीक है definitely वो सबसे main चीज है उसी से ही therapeutic effect होने वाला है लेकिन जो दवा है उसका dosage form है उसका look इतना elegant होना चाहिए कि patient जो अल्रेडी परिशान जो पीड़ित है समस्य से बिमारी से तो वो दवा को देख करके उसका जो एक मद में relaxness हाना चाहिए कि हाँ definite बतलब ये खास तार पे मेरे बताने का मतलब है कि elegancy एक बहुत important रोल नभाती है patient compliance में patient compliance का मतलब कि जितना user friendly product होगा patient को उतना अच्छा लगेगा that is why dosage form में solid के form में उनके size उनके color उन सब चीजों का बहुत ध्यान रखा जाता है साथी साथ syrup है या फिर जो liquid dosage form में जिनों मुह से ग्रहन करते हैं उनमें स्वाद का बहुत और flavors का बहुत ध्यान रखा जाता है बहुत ही dosage form का हमने पर्चा देखा जिसमें की जो सबजी वाला section था यह बहुत important है कि जो की dosage को एक बहुत अच्छे तरीके से represent करता है dosage का मतलब उसको आप drug से ना correlate करें dosage का मतलब यह होता है कि वो जो ग्रहन करने योग्य बन जाए जिस रूप में हो चाहे सीरप, सस्पेंशन इमल्चन, इसके बाद टैबलेट कैपसूल, पाउडर जिस फॉर्म में हो जो आप देखते हैं that is actually a call as dosage तो आशा करता हूँगा इसकी ये वीडियो आपको dosage के शब्द को समझने में काफी मदद करेगा, हमने बहुत आसान शब्दों में समझा और इस presentation को अगर इस study reference के लिए पढ़ना चाहते है तो इस वीडियो के description में एक link है उस पे click करके आप उसे पढ़ भी सकते हैं चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा, bell icon को प्रेस करना नहीं भूलिएगा बागे facebook, instagram पे भी connect कर सकते हैं जल्दी मिलिंगे अगली वीडियो में stay and take care